नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं शरीर क्रिया विज्ञान। आइए दोस्तों देखते हैं आयुर्वेद पीजी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें कौन कौन से क्वेश्चंस बनते हैं। बेसिक से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आयुर्वेद क्या है, तो व्युत्पत्ति में कहा है आयुषो वेदा आयुर्वेदा, जो आयु का वेद है वह है आयुर्वेद। ये जो व्युत्पत्ति दी है वो वैद्यक शब्दकोश में दी है, तो ये रेफरेंस क्वेश्चन है। निरुक्ति में आते हैं तो निरुक्ति किसने दी है वो पीजी में आता है, सुश्रुत ने दी है आयुर्वेद की निरुक्ति, पहले ही चैप्टर में दी है सूत्र स्थान के। आयुरस्मिन विद्यते अनेन व आयुर्विद्यन्ति इत्य आयुर्वेदा, यानी आयु का जिसमें वर्णन किया जाता है या जिसके अध्ययन से आयु की प्राप्ति होती है वह क्या है, आयुर्वेद। काश्यप संहिता में भी आयुर्वेद की निरुक्ति दी गई है। आयुर्नेन ज्ञानेन विद्यते ज्ञायते विद्यन्ते लक्षन्ते ना इतरत्र आयुर्वेदा। तो यहाँ पर जो विद्यते है, विद्यते तो दोनों में कॉमन है, कुछ चीज़ें बढ़ गई हैं, जैसे जो बढ़ गई हैं वो चीज़ें हैं ज्ञायते, विद्यते और लक्ष्यते, तीन शब्द बढ़ गए हैं। अब काश्यप के नाम पे कुछ भी याद कराने के लिए मैं आप लोगों को हमेशा एक चीज़ कहूँगा कि काश्यप कुमार भट्ट के जनक हैं, बच्चों के डॉक्टर हैं। तो बच्चों में जैसे बच्चे ने एक चॉकलेट मांगी, आपने दे दी, फिर उसने मतलब दो, दो दे दो, तीन दे दो, चार दे दो, तो बच्चों में जो है एक बच्चा और सही, दो बच्चे और सही, तीन बच्चे और सही, ऐसा करके बच्चों में संख्या में रोक नहीं लगाई जा सकती है, उनकी बात माननी पड़ती है। तो यहाँ पर दो तीन बच्चे और एक्स्ट्रा हो गए हैं, यानी दो तीन शब्द एक्स्ट्रा आए हैं, ऐसा मैं आपको याद कराना चाहता हूँ। तो ज्ञायते विद्यन्ते लक्षन्ते एक्स्ट्रा शब्द जो है वो काश्यप की देन है। ठीक, इसके बाद पढ़ते हैं आयुर्वेद की परिभाषा में। परिभाषा चरक संहिता में दी गई है, पहले ही चैप्टर में दी गई है, दीर्घजीविती अध्याय में। हिताहितम सुखाद सुखम दुखम आयुतस्य हिताहितम मानम च तच्च आयुर्वेद सा उच्यते। तो इसमें चार क्वेश्चन बनते हैं। पहली बात तो आयुर्वेद की परिभाषा किसने दी है, चरक ने दी है। दूसरा क्वेश्चन, आयुर्वेद की परिभाषा का वर्णन चरक संहिता के कौन से स्थान में है, तो सूत स्थान में है। तीसरा क्वेश्चन, आयु के कितने प्रकार चरक ने बताए हैं, तो वो चार हो गए, हितायु, अहितायु, सुखायु और दुखायु। और चौथा क्वेश्चन, इनके लक्षणों का वर्णन कहाँ किया है, तो वो सूत स्थान में ना होके सूत्र स्थान के थर्टी चैप्टर में हितायु, अहितायु, सुख आयु, दुखायु, उनके लक्षणों का वर्णन चरक ने किया है। इतनी सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। की जो व्यवहारिक परिभाषा है वो भाव प्रकाश में दी है, उनमें कहा है, जिसमें व्यवहारिक परिभाषा एक शब्द ध्यान रखना, ये भी एग्जाम में अलग से आता है कि व्यवहारिक परिभाषा किसने दी है। व्यवहारिक का मतलब होता है प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली परिभाषा दी है। आयुर्हिता हितम यानी हितकर आयु और अहितकर आयु। इसके अलावा व्याधि निदान समनम, क्योंकि आयुर्वेदिक चिकित्सा विज्ञान है तो उसमें व्याधियों का निदान यानी उनके कारण बताए गए हैं, और समन मतलब होता है चिकित्सा। तो व्याधि निदान समनम तदा विद्यन्ते यत विद्वि त सा आयुर्वेद उच्यते, ये भाव प्रकाश ने बताया है। तो यहाँ पर पीजी एग्जाम के हिसाब से जाते हैं तो कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। एक तो आयुर्वेद की व्यवहारिक परिभाषा किसने दी, भाव प्रकाश ने दी। फिर आयुर्वेद की परिभाषा में व्याधि निदान और समन का उल्लेख किसने किया है, तो भाव प्रकाश ने किया है। ऐसा आपको याद रखना है। फिर बढ़ते हैं आयुर्वेद के प्रयोजन के बारे में। तो प्रयोजनम च अस्य स्वास्थ्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुर विकार प्रसन्नम च। तो चरक संहिता की थर्टी चैप्टर में आयुर्वेद का प्रयोजन बताया गया है। कौन से चैप्टर में? थर्टी चैप्टर में। प्रयोजन के दो लक्ष्य होते हैं। एक पहला लक्ष्य है स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना, स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षणम, और दूसरा कर्तव्य है आतुरस विकार प्रशमम चा, यानी आतुर के विकार की चिकित्सा करना। इस प्रकार से चरक थर्टी अध्याय में आयुर्वेद का प्रयोजन बताया गया है। चरक सूत्र स्थान प्रथम में भी लिखा है धातु साम क्रिया चोक्तस तंतस प्रयोजनम। तो यह जो सूत्र है वो षट पदार्थ का जब वर्णन समाप्त करते हैं चरक तो कहते हैं युक्तोत्तम कारणम कार्य धातु साम क्रिया चोक्त तंतस प्रयोजनम, यानी कि ये जो षट पदार्थ हैं वो कारण है और इनको क्या क्रिया करनी है, धातुओं को साम करनी है, वो यही इस तंत्र का प्रयोजन है। तो पहले चैप्टर में धातु साम क्रिया यूज किया है तंत्र के प्रयोजन में, ऐसा ध्यान रखना है। मैंने आपको समझा दिया है कि ये जो पहले पदार्थ, पहले जो चरक का पहला चैप्टर है उसमें षट पदार्थ बताए गए हैं। षट पदार्थ का जो कारण द्रव्य है उनसे क्या क्रिया की जानी है, तो धातु साम क्रिया की जानी है, यह पहले चैप्टर में बताया है। सुश्रुत संहिता में बढ़ते हैं तो उसमें लिखा है इहम खल आयुर्वेद प्रयोजनम व्याधि उपसष्टा नाम व्याधि परमोक्ष। तो जो सुश्रुत सर्जन है, सर्जरी में तो पेशेंट सीधे सीधे आ जाता है आपके पास, एक्सीडेंटल केस है तो आपको पहले सबसे पहले उसको देखना है। तो इसलिए सर्जरी में सुश्रुत के ग्रंथ में लिखा हुआ है व्याधि उपसष्टा नाम व्याधि परिमोक्ष स्वस्थ रक्षणश्च, और फिर बाद में सेकंड नंबर पर लिखा है स्वस्थ व्यक्ति की रक्षा करना। इस प्रकार से ये कंसेप्ट क्लियर हो रहा है कि आयुर्वेद के प्रयोजन जो है वो दो प्रयोजन हैं। एक होता है स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना और दूसरा होता है रोगी के रोग का उन्मूलन करना। चरक और सुश्रुत ने ये दोनों ही ने दो प्रयोजन बताए हैं, बस इनका क्रम जो है वह दोनों आचार्यों में भिन्न है, है ना। सुश्रुत सर्जरी के जनक हैं जो है शल्य का वर्णन सुश्रुत संहिता में किया गया है। जो भी सर्जरी केस होता है वो प्रायोरिटी बेसिस होता है, इसलिए उसमें पहले व्याधि से ग्रसित व्यक्ति की व्याधि को दूर करना बतलाया गया है। और चरक संहिता में चूंकि जो है आप बीमार ना पड़े ये भी उद्देश्य रहता है, तो पहले स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए बताया है। पीजी एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस के हिसाब से सोचते हैं तो आयुर्वेद के प्रयोजन कितने होते हैं, तो दो प्रयोजन होते हैं। कौन कौन से दो प्रयोजन होते हैं वो आपको सामने लिखे हुए हैं। स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना और रोगी के रोग का उन्मूलन करना। चरक और सुश्रुत में इसका क्रम बदला हुआ है। ये तो हो गया आयुर्वेद में हम जब प्रवेश करते हैं तो हमें मालूम होना चाहिए कि आयुर्वेद क्या है। तो आयु का वेद है, चार प्रकार की आयु होती है, उनका वर्णन इसमें किया गया है। फिर आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है कि जो व्यक्ति बीमार नहीं है वो बीमार ना हो, स्वस्थ उसकी रक्षा रहे, और अगर बीमार पड़ जाए तो उसकी चिकित्सा हो। ये आयुर्वेद का प्रयोजन है। अब बढ़ते हैं अपन आयुर्वेद को कितने भागों में बांटा गया है। ठीक है, तो आयुर्वेद को कितने भागों में बांटा गया है तो इसको देखते हैं। सबसे पहले अष्टांग आयुर्वेद का विभाजन। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब यह ज्ञान अवतरण से प्राप्त हुआ, ब्रह्मा को स्वयं इसका आभास हुआ, ब्रह्मा से दक्षा प्रजापति को मिला, दक्ष प्रजापति से अश्विनी कुमारों को, अश्विनी कुमारों से इंद्र तक। इंद्र तक तो सब लोगों के पास जो देव हैं, ये लोग सब देवता हैं, तो इनके पास बुद्धि बहुत अनंत होती है, इसलिए सबको याद कर सकते हैं। जब ये मनुष्य को प्रदान किया गया, यानी इंद्र से भारद्वाज को मिला या फिर इंद्र से धन्वंतरी को मिला, तब इसका आठ अंगों में विभाजन कर दिया गया ताकि अपनी बुद्धि क्षमता के अनुसार हर व्यक्ति किसी एक विधा का ज्ञाता बन जाए। तो अष्टांग का विभाजन जो है वो कहाँ है, किसने कैसे किया, वो हमें देखना है। तो चरक संहिता में, यहाँ पर केवल चरक संहिता लिखा है, लेकिन मैं आपको आपको संदर्भ भी याद करने पड़ेंगे, जैसे आप पढ़ते जाएंगे, एग्जाम्स की तैयारी करते जाएंगे। तो यहाँ नहीं लिखा है, लेकिन चरक सूत्र अध्याय तीस में ये बताया गया है कि अष्टांग आयुर्वेद के आठ अंग हैं। उसमें सबसे पहला काय चिकित्सा है, फिर दूसरे नंबर पे आता है शालक्य, फिर आता है शल्य। ठीक है, यही हम जब सुश्रुत में पढ़ेंगे तो ये तीन जो है ना वो रिवर्स हो जाते हैं, ऐसा यू टर्न ले लेते हैं पूरा, और पहला शल्य हो जाता है, फिर शालक हो जाता है, फिर हो जाता है काय चिकित्सा। ठीक, अब बढ़ते हैं चौथे में। तो चौथे में यहाँ पर चरक ने विष गर विरोधमिक प्रश्नम, चार अक्षरों का है, विष आता है इसमें, गर आता है, विरोधनिक आता है, प्रश्न, चार अक्षरों का अगत का बड़ा नाम चौथे नंबर पे रखा है, चौथे नंबर पे उसको बताया है। यही जो अगत तंत्र है वो सुश्रुत में छठवें नंबर पे चला जाता है, है ना।
तो ऐसा याद करना है, जिस व्यक्ति को जिसका ज़्यादा नॉलेज होता है या जिस पर विश्वास होता है उसको बचा के रखता है कि ये हम इसका सही टाइम पे यूज करेंगे। तो चरक में केवल जो अगत तंत्र उसका एक ही चैप्टर है तो उन्हें शुरू में ला के उसको फिनिश कर दिया, जबकि सुश्रुत जो है अगत तंत्र उनका स्ट्रांग है, उन्हें लास्ट में रखा है। ठीक है, जैसे अपन क्रिकेट मैच देखते हैं तो जो अच्छा बल्लेबाज होता है उसको बचा के रखते हैं खेलने के लिए। फिर आते हैं पांचवें पे, तो पांचवें में भूत विद्या, तो ये तो इम्पोर्टेंट है और याद भी हो गया क्योंकि पांचवें नंबर पे आया, पांच महाभूत होते हैं इसलिए पांचवें पे भूत विद्या। फिर बढ़ते हैं छठे में, छठे में आता है कुमार व्रत। तो याद रखने का तरीका है कि जब हम पंच महाभूत में छठवीं चीज आत्मा मिलती है तब कुमार का जन्म होता है, यानी पंच महाभूत में एक और फैक्टर मिलेगा जिसको हम आत्मा कहते हैं, तो क्या बनेगा, उससे कुमार की उत्पत्ति होगी। ठीक, अब सुश्रुत संहिता में देखते हैं तो सुश्रुत संहिता ने किया कि जो चौथे नंबर पे है उसको यहाँ पर छठे नंबर पे भेज दिया, बाकी जो पांचवा था वो चौथे पे आ गया और जो छठा था वो पांचवें पे आ गया, ये अंतर है। ठीक है, ऐसा करके आपको याद रखना है। रसायन बाजीकरण सभी ग्रंथों में जो है वो लास्ट में ही आते हैं, तो उनका नंबरिंग याद करने की जरूरत नहीं है। वाग्भट में जो अष्टांग आयुर्वेद के विभाजन है वो पहले चैप्टर में किए गए हैं, अष्टांग हृदय के पहले चैप्टर में भी किए गए हैं। वाग्भट का एक छोटा सा श्लोक है जो आपको हमेशा याद रखना है, जबान पर रटा हुआ होना चाहिए, काय बाल ग्रहो ऊर्ध्वांग सल दष्टा जरा विषयी। छोटा सा श्लोक है, काय बाल ग्रहो ऊर्ध्वांग सल दष्टा जरा विषयी, ये आपको याद करके ही रखना है। अब इसमें कितने सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो इसमें क्वेश्चन बनते हैं कि अष्टांग आयुर्वेद में चरक ने पांचवें नंबर पर किसको स्थान दिया है, छठे नंबर में किसको स्थान दिया है, तीसरे नंबर पर किसको दिया है। एक ये पैटर्न होता है पूछने का। दूसरा पैटर्न होता है सालक को ऊर्ध्वांग की संज्ञा किसने दी, तो सालक की जगह ऊर्ध्वांग किसने यूज किया है, वाग्भट ने। जो भूत विद्या उसको गहर रोग किसने कहा, जो रसायन है उसको जरा किसने कहा, जो आगत है उसको नष्टा किसने कहा, जो अगध है उसको गर्भ विरोधिक प्रस्मनम किसने कहा। दूसरा क्वेश्चन इसका बनता है जो नामकरण चेंज किया गया है। तो अष्टांग आयुर्वेद में क्वेश्चंस क्या क्या बनते हैं कि भैया अष्टांग आयुर्वेद का विभाजन कहाँ कहाँ है, तो चरक के थर्टी चैप्टर में है, सुश्रुत के पहले ही चैप्टर में है, और वाग्भट के भी अष्टांग जो हृदय है उसके पहले ही चैप्टर में है। दूसरा टाइमिंग का बनता है कि चौथे नंबर पे कौन सा बताया है, पांचवें नंबर पे कौन सा बताया है, छठे नंबर पे कौन सा बताया है। फिर जिनके नाम सामान्य से भिन्न बताए गए हैं, जैसे अगत का नाम विष गर्भ विरोधनिक प्रस्मन बताया गया है, दंष्टा बताया वाग्भट ने अलग, अगत का नाम, सालक का नाम ऊर्ध्वांग बताया वाग्भट ने अलग, रसायन का नाम जरा बताया। तो ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं। अब आते हैं, चूंकि हमने शुरू में बोला था कि आयुर्वेद मतलब आयु का वेद है ना, और चार प्रकार की आयु थी, तो आयु के बारे में समझते हैं। निरुक्ति में कहा है आयु इति जीवित काला, यानी आपका जो जीवन काल है वो क्या कहलाता है, आयु। आयु की परिभाषा में कहा है चरक ने, शरीर इंद्रिय सत्व आत्म संयोगो धारी जीवितम नित्यकश्च अनुबंधस्य पराय उच्यते, यानी कि शरीर, इंद्रिय, सत्व और आत्मा, इनके संयोग को क्या कहते हैं, आयु कहते हैं। तो चार चीज़ों से मिलके बना है आयु। एक तो आपकी बॉडी होना चाहिए, शरीर, उसके अंदर आपकी इंद्रियां काम करने चाहिए, जिसमें पंच इंद्रियां आती हैं, पंच कर्मेंद्रियां आती हैं, पंच ज्ञानेंद्रिय आती हैं। इसके अलावा मन यानी सत्व और आत्मा, शरीर, इंद्रिय, सत्व, आत्मा, इनके संयोग को क्या बोलते हैं, आयु कहते हैं। ठीक है, फिर इसके जो आयु के पर्याय इस श्लोक में आए हैं, तो पर्याय को देख लेते हैं। पर्याय दो बार बताएं इस श्लोक में है, नित्यक अनुबंधश्च धारी और जीवितम, और एक जगह चरक संहिता के थर्टी चैप्टर में पर्याय अलग बताए हैं, तत् आयु चेतनानुवृत्ति, तो चेतनानुवृत्ति बताया है आयु का पर्याय, जीवितम अनुबंधो धारी चैत एका अर्था, इसके अलावा जीवित अनुबंध और धारी। तो कुल मिला के आयु के पर्याय जो है वो चार बताए गए हैं। धारी यानी वो शरीर को धारण करती है इसलिए धारी, आयु के रहने पे हमारी हम जीवित रहते हैं इसलिए जीवितम, अनुबंध रहता है इसलिए इसको नित्यक भी कहते हैं और अनुबंध भी कहते हैं। और चेतना अनुवृत्ति, जब तक चेतना का अनुभव रहेगा आपके शरीर में तब तक आयु कहलाएगी। तो एक अलग से बताया थर्टी चैप्टर में चेतना अनुवृत्ति। फिर जब हम स्मृति के कारण पढ़ते हैं तो उसमें एक रीजन आता है कि याद रखने के कारणों में एक सादृश्य सादृश्य और सविपर्य कारण होता है, यानी एक जैसी चीज़ें आपको याद रहती हैं, विपरीत चीज़ें याद रहती हैं। तो चूंकि याद रहेंगी तो एग्जाम पूछेगा, तो यहाँ ध्यान रखना है। जैसे नित्यक आयु का पर्याय है, लेकिन नित्यक काल का भेद भी होता है। चरक विमान स्थान में कहा है कालो ही नित्यक अवस्थिक्षा, यानी काल के दो भेद होते हैं, एक नित्यक जो है नित्य आने वाला, जैसे जो ऋतु चल रही है हेमंत ऋतु या शरद ऋतु, वो नित्य आएगी। दूसरा होता है अवस्था, जैसे बाल्यावस्था में कफ का प्रकोप होता है, युवावस्था में पित्त का प्रकोप होता है, और वृद्धावस्था में जो है आपका वात का प्रकोप होता है। दूसरा एक शब्द जो इसमें अनुबंध आया है उसके भी वो दोष भेद के होते हैं अनुबंध, दो भेद, अनुबंध अनुबंधयो विशेष कृतो तु द्विविध बहुविधो दोष भेदा। तो दोष के भेद हैं अनुबंध और अनुबंध है, है ना। जो जब दोष किसी से जुड़ा रहता है तो उसको अनुबंध कहते हैं, और जब स्वतंत्र होता है तो उसको अनुबंधय कहते हैं।
ठीक, इसको डिटेल पढ़ेंगे अपन जब विमान स्थान में। अब आयु से जुड़ी और दूसरी चीजें, आयु के प्रकार। आयु के प्रकार हैं चार, हितायु, अहितायु, सुखायु और दुखायु। हिताहितम सुखम दुखम आयुतस्य तस्य हिताहितम मानम च तच्चित्युक्तम आयुर्वेद सा उच्यते। आयुर्वेद की परिभाषा हो गई जो अपन ने ऊपर देखी है। ये क्या है? आयुर्वेद की परिभाषा। तो आयु के प्रकार चार होते हैं जो किसने बताए हैं? चरक ने। सुश्रुत संहिता में हम जाते हैं तो उसमें आयु के प्रकार तीन बताए गए हैं, एक दीर्घायु होती है, एक मध्यम आयु होती है और एक अल्पायु होती है। तो चरक बताते हैं चार प्रकार और सुश्रुत बताते हैं तीन प्रकार बताते हैं। अब सूत्र स्थान में चार प्रकार की आयु आयु की परिभाषा में बताए हैं, लेकिन इनके लक्षण जो हैं वो चरक ने कहाँ बताए हैं? हितायु, अहितायु, सुखायु और असुखायु के लक्षणों का वर्णन चरक संहिता के सूत्र स्थान के थर्टीन चैप्टर में, जिसका नाम है अर्थे दस मामूली अध्याय। तो ये रेफरेंस दोनों के अलग हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो था ये था शरीर क्रिया विज्ञान में प्रथम संदर्भ जो कि आयुर्वेद का था। आयुर्वेद क्या है, आयुर्वेद में अष्टांग आयुर्वेद में विभाजन कैसे होता है, आयु क्या है, आयु के प्रकार क्या है। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे दोषों के बारे में। धन्यवाद।